Stock market investor Rakesh Jhunjhunwala, जिन्हें भारत के Warren Buffett के नाम से भी जाना जाता था, वो अब हमारे बीच नहीं रहे। बताया जा रहा है कि दिल का दौरा पड़ने से झुनझुनवाला का निधन हो गया। राकेश झुनझुनवाला का भारतीय इकॉनमी में बड़ा योगदान रहा है। चलिए इस वीडियो में आपको बताते हैं अपने पीछे अपने परिवार के लिए क्या छोड़ गए Rakesh Jhunjhunwala. Forbes Magazine के हिसाब से झुनझुनवाला की कुल संपत्ति 5.8 बिलियन अमेरिकी डॉलर की थी। पाँच हजार रुपए की capital के साथ कॉलेज में रहते हुए शेयर बाजारों में अपनी यात्रा शुरू करते हुए उन्होंने हाल ही में जेट एयरवेज सीईओ विनय दुबे और फॉर्मर इंडिगो चीफ आदित्य घोष के साथ मिलकर अकासा एयर लॉन्च किया। एयरलाइन ने इस महीने मुंबई से अहमदाबाद के लिए पहली उड़ान के साथ कमर्शियल ऑपरेशंस की शुरुआत की। मिडास टच वाले इन्वेस्टर झुनझुनवाला देश के 48वें सबसे अमीर व्यक्ति थे। Chartered accountant by education Jhunjhunwala ने ऑडिट के बजाय दलाल स्ट्रीट को चुना। 1985 में झुनझुनवाला ने पूंजी के रूप में पाँच हजार रुपए का निवेश किया। सितंबर 2018 तक ये पूंजी बढ़कर 11,000 करोड़ रुपए हो गई। उनके पोर्टफोलियो में Star Health, Titan, Rallis India, Escorts, Canara Bank, Indian Hotels Company, Agrotech Foods, Nazara Technologies, Tata Motors जैसी कंपनियां शामिल हैं। कुल मिलाकर जून क्वार्टर्स के एंड तक उनकी 47 कंपनियों में हिस्सेदारी थी। Titan, Star Health, Tata Motors और मेट्रो ब्रांड्स उनकी कुछ सबसे बड़ी होल्डिंग्स में से शामिल थीं। उन्होंने 1986 में अपना पहला बड़ा मुनाफा कमाया जब उन्होंने टाटा टी के 5000 शेयर रुपीस 43 में खरीदे और तीन महीने के अंदर स्टॉक बढ़कर रुपीस 143 हो गया। तीन साल में उन्होंने 20 से 25 लाख कमाए। जब झुनझुनवाला ने शेयर बाजार में कदम रखा तो सेंसेक्स 150 अंक पर था। झुनझुनवाला की private own stock trading firm Rare Enterprise ने अपना नाम उनके नाम और उनकी वाइफ रेखा के इनिशियल से लिया है। झुनझुनवाला की वाइफ भी शेयर बाजार में निवेशक हैं। अकाशा एयर में सबसे बड़ी हिस्सेदारी रेखा झुनझुनवाला की है। दोनों की कुल हिस्सेदारी 45.97 फीसदी है। उन्होंने अपनी पत्नी रेखा झुनझुनवाला के साथ 32 कंपनी के शेयरों में करीब तीस हजार करोड़ रुपए से अधिक का निवेश कर रखा है। पत्नी रेखा झुनझुनवाला के अलावा परिवार में बेटी निष्ठा झुनझुनवाला, बेटा आर्यमन झुनझुनवाला, बेटी आर्यवीर झुनझुनवाला है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, वीडियो पर कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।